कोलकाता नाइट राइडर्स ने तीसरी बार आईपीएल ट्रॉफी जीत ली है। रविवार को खेले गए फाइनल में केकेआर ने 2016 की चैंपियन सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को आठ विकेट से हरा दिया। इससे पहले कोलकाता ने 2012-2014 में खिताब जीता था। चैंपियन बनने के बाद केकेआर की टीम के मालिक शाहरुख खान बेहद खुश नजर आए। उन्होंने टीम के मेंटर गौतम गंभीर के माथे पर किस किया और जीत दिलाने के लिए आभार जताया। इतना ही नहीं, शाहरुख खान ने मैच जीतते ही अपनी पत्नी गौरी को गले भी लगाया और भावुक हो गए। शाहरुख खान ने नाइट राइडर्स के मेंटर के रूप में अपने पहले सीजन में इस गौतम गंभीर के योगदान की सराहना करते हुए उनके माथे पर किस किया। श्रेयस अय्यर गंभीर के बाद आईपीएल ट्रॉफी जिताने वाले केकेआर के दूसरे कप्तान बने। नाइट राइडर्स ने प्रतिष्ठित खिताब के लिए अपना 10 साल का इंतजार समाप्त किया। बाद में गौतम गंभीर ने भी सुनील नारायण को खुशी से गोद में उठाया। गंभीर जीत के बाद पहली बार इस लीग में मुस्कुराते हुए दिखे। शाहरुख खान को आईपीएल के सबसे महंगे खिलाड़ी 24.75 करोड़ रुपए के तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क के साथ गर्मजोशी से गले मिलते हुए भी देखा गया। स्टार्क को शाहरुख खान के साथ लंबी बातचीत करते हुए देखा गया। किंग खान स्टार्क के प्रदर्शन से खुश थे। स्टार्क ने क्वालीफायर और फाइनल में कुल मिलाकर पाँच विकेट लिए। उन्होंने दोनों मौकों पर सनराइजर्स को हराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। शाहरुख खान ने विक्ट्री लैप भी लिए, अपने ट्रेडमार्क पोज से फैंस को एंटरटेन करते भी दिखाई दिए और स्टैंड पर फैंस को फ्लाइंग किस भी दी। इस दिग्गज बॉलीवुड अभिनेता ने केकेआर के खिलाड़ियों के साथ ट्रॉफी उठाने का आनंद भी उठाया।